मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अपने नए बंगले के बाहर मामा का घर लिखवा दिया है। उन्होंने अपने नए घर की तस्वीरें सोशल मीडिया पर बुधवार को शेयर करते हुए लिखा कि उनके दरवाजे हमेशा सेवा के लिए खुले रहेंगे। इसे लेकर काफी चर्चा हो रही है। शिवराज सिंह चौहान ने इन तस्वीरों के साथ लिखा, मेरे प्यारे बहनों, भाइयों और भांजे भांजियों, आप सबसे मेरा रिश्ता प्रेम, विश्वास और अपनत्व का है। पता बदल गया है, लेकिन मामा का घर तो मामा का घर है। आपसे भैया और मामा की तरह ही जुड़ा रहूंगा। इससे पहले मंगलवार को बुधनी में शिवराज ने कहा था, कहीं ना कहीं कोई बड़ा उद्देश्य होगा यार। कई बार राज तिलक होते होते वनवास भी हो जाता है, लेकिन जरूर किसी न किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए होता है। उनके इस नए घर के नामकरण पर भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता पंकज चतुर्वेदी ने कहा, शिवराज जी जिस प्रकार के जनप्रिय राजनेता हैं और जैसी उन्होंने जनता की सेवा भाजपा की सरकार में मुख्यमंत्री के रूप में की है, भांजे, भांजियों और बहनों से जो संबंध स्थापित किया है, उस नाते वो मामा के रूप में प्रसिद्ध हैं। वो सिर्फ नाम के नहीं बल्कि काम के भी रूप में मामा हैं। इसलिए उन्होंने कहा भी है कि वो भाई और मामा आजीवन रहेंगे। शिवराज जी जो कहते हैं उसे पूरा भी करते हैं, इसलिए उनके घर पर भी मामा का घर लिखा है। वहीं कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता अवनीश सिंह बुंदेला का मानना है कि यह भाजपा के अंदर चल रहे गतिरोध को बताता है। उन्होंने कहा, पार्टी को 117 सीटें मिली और शिवराज सिंह चौहान ने दावा किया कि इसकी वजह लाडली बहना योजना थी, लेकिन पार्टी के अन्य नेता कहते रहे कि यह मोदी की जीत है। इस तरह घर के बाहर मामा का घर लिखकर शिवराज सिंह चौहान केंद्रीय नेतृत्व को खुली चुनौती दे रहे हैं कि मैं अपना काम जारी रखूंगा।